हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज 27 मई हो गई और आपकी परीक्षा आपसे अब बहुत दूर नहीं रह गई। इस बीच में आपको मेरा सुझाव है कि आप कोई नई चीज़ न सीखें, अपितु आपने जो पूर्व में सीखा हुआ है ना, उसी पर आप अनवरत प्रैक्टिस करते रहे। क्लियर? लेकिन याद रखना कि प्रैक्टिस करने से पहले आप अपने टेक्स्ट, उससे संबंधित जो टेक्स्ट है उसको एक सरसरी निगाहों से ज़रूर देख जाएं, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हो ना तो आप के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आ पाएगा, और जब कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तो आपकी मेंटल जो स्पीड है ये नहीं बढ़ पाएगी। ठीक है, क्लियर? और आप सदैव एक अंदर से भयभीत सा रहोगे। क्लियर? और इसके साथ साथ एक चीज़ आपके अंदर और नहीं आएगी, और वो है विचार। जब विचार आपके अंदर नहीं आएगा तो आप विचारों पर निर्मित क्वेश्चन को आप कभी नहीं कर पाओगे। क्लियर? तो इसलिए देखो, हम जानते हैं कि इसके अंदर क्वेश्चन है, चार विकल्पों के साथ है, परंतु हम उन चार विकल्पों तक आपको नहीं ले जा रहे हैं। सबसे पहले ये तीन टॉपिक हैं जिसमें से इसे दो ही भागों में कर सकते हो। एक Union public service commission है और दूसरा राज्य लोक सेवा आयोग या पब्लिक सर्विस कमीशन है। तो इनके तो लिए एक ही प्राविधान है, थोड़ा बहुत अंतर है। तीसरा जो टॉपिक आपके बीच में लिखा हुआ है वो है comptroller and auditor general of India, ये है। तो देखो, जो आगे आपके बीच में आना है क्वेश्चन, वो सबसे पहले लोक सेवा आयोग पर आना है। ठीक है, संघ और राज्य लोक सेवा आयोग पर आना है। उसके बाद कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल पर आना है। तो देखो हम क्या करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम एक चर्चा आपसे करेंगे upsc के बारे में। जब ये टॉपिक खत्म हो जाएगा, इसके क्वेश्चंस खत्म हो जाएंगे, तब हम कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल पर आपसे एक चर्चा करेंगे। ठीक है, अगर आप इन चर्चाओं को ध्यान से सुन लें तो आप याद रखिएगा, न केवल आप यहाँ का क्वेश्चन, अपितु इस देश की किसी भी परीक्षा का कोई भी क्वेश्चन कर लेंगे आप।
तो सबसे पहले आओ हम शुरू करते हैं upsc, ठीक है, क्लियर। तो भारत में upsc और भारत में राज्य लोक सेवा आयोग, ठीक है। तो फर्स्ट बात आप याद रखना कि देखो, देश में पहली बार सिविल सेवा के लिए प्रतियोगी परीक्षा शुरू होती है उन्नीस सौ तिरपन में, और तिरपन के चार्टर्ड एक्ट, जो अठारह सौ तिरपन का चार्टर्ड एक्ट आता है, उसके अंदर यह प्रोविजन था, क्लियर। और देश में प्रतियोगी परीक्षा हुई थी चौवन में, और उसी के रिजल्ट के अधीन एक शख्सियत का चयन हुआ था, और वो थे, मतलब जो चयन हुआ था उसमें एक थे, अकेले आदमी का थोड़ा चयन हुआ था, उसमें थे एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, और यही एलन ऑक्टेवियन ह्यूम आईएनसी या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जनक हैं, originator of Indian National Congress उन्हीं को माना जाता है। फिलहाल एक चीज़ याद रखिएगा कि जब प्रतियोगी परीक्षा की शुरुआत हुई थी ना, तो ये प्रतियोगी परीक्षा की शुरुआत लंदन में हुई थी, ठीक है, और भारत में इसका इम्तहान नहीं होता था। भारत में इसका इम्तहान उन्नीस सौ इक्कीस में शुरू होता है। लेकिन अब हमारे सामने यहाँ चर्चा का विषय ये है कि बॉम्बे एसोसिएशन का आपने नाम सुना होगा, और बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन में बनती है, ठीक है। तमाम उसके संस्थापक हैं जिसमें दादा भाई नौरोजी हैं, ठीक है, फरदोन जी भी है और एस एस बंगाली भी है। तो यही वो संस्था है बच्चों जिन्होंने अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ उनहत्तर का मतलब वन एट सिक्स नाइन में पहली बार आईसीएस की परीक्षा को दोनों स्थान पे कराने की मांग किया था। लेकिन क्या फर्क पड़ता है उनकी मांग का, क्योंकि बॉम्बे एसोसिएशन कोई नेशनल संस्था तो थी नहीं, एक क्षेत्रीय संस्था थी, इतनी शक्तिशाली नहीं थी, कोई प्रभाव नहीं पड़ा। लेकिन प्रभाव कब से पड़ना शुरू होता है, तो आप याद रखना कि अठारह सौ पचासी में आईएनसी बन चुका था, इंडियन नेशनल कांग्रेस बन चुकी थी। तो जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बन चुकी थी तो अठारह सौ तिरानवे में आईएनसी का एक वार्षिक अधिवेशन लाहौर में चल रहा था, और उस लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे थे दादा भाई नौरोजी। और पहली बार कांग्रेस के मंच से, ठीक है, आईसीएस की परीक्षा को इस देश में कराने की मांग की गई थी। मतलब वहाँ भी कराओ, यहाँ भी कराओ, कुछ भी नहीं फर्क पड़ता। लेकिन आंदोलित हो ही रहा था यहाँ का नौजवान वर्ग। परिणाम हुआ कि 1912 में जब इस देश के वाइसराय लॉर्ड हार्डिंग थे तो एक कमीशन बनाया गया था, रॉयल कमीशन। और जब रॉयल कमीशन बनाना बच्चों, तो उसी में, उसी कमीशन का रिकमेंडेशन था कि देश में परीक्षा करा दी जाए, इस देश में भी परीक्षा कराई जाए, यहाँ पर भी उसका सेंटर हो, ताकि लड़कों को, ठीक है, जो सामान्य लड़के हैं वो भी इस परीक्षा को दे सकें, अन्यथा लंदन में जाने की क्षमताएं कुछ ही लोगों के पास थी। <coughs> परिणाम क्या होता है, 1921 में परीक्षा भारत में हुई। ये चीज़ें आपने सीखा। लेकिन अब बात आता है upsc की बातें, तो आप याद रखिएगा कि 1919 में भारत सरकार अधिनियम आ चुका था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 आ चुका था। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 क्या कहता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 कहता है कि भारत में parliamentary form of the government होगी, मतलब संसदीय व्यवस्था भारत में शुरू होगी। ये चीज़ उन्होंने कहा। तो जब संसदीय व्यवस्था शुरू होती है ना बच्चों, तो संसदीय व्यवस्था में एक बात आपको याद रखना होगा कि यहाँ शासन के दो आधार होते हैं, दो एक्सपर्ट होते हैं, एक टेम्पोररी होता है, दूसरा परमानेंट होता है। तो जो टेम्पोररी लोग होते हैं वो शासन करते हैं, और वे कौन होते हैं? हमारे मंत्री होते हैं, हमारे सांसद होते हैं, हमारे विधायक होते हैं, ये लोग होते हैं। पाँच साल के लिए आया और फिर ठीक है नाटक प्ले किया और चले गए। लेकिन एक और दूसरा बंदा भी है जो परमानेंट एक्सपर्ट होता है, यही रियल में पार्लियामेंट्री शासन यही चलाता है। तो जो ये परमानेंट होते हैं, ये प्रतियोगी परीक्षा से आते हैं, ठीक है, क्लियर? यही ब्यूरोक्रेट्स हैं, क्लियर? यही नौकरशाह है, क्लियर? तो अब जब यहाँ इस प्रकार की व्यवस्था लागू हो गई तो फिर ये भी बात था कि भाई कोई संस्था तो बनाओगे। तो 1924 में एक कमीशन नियुक्त होता है।
उस कमीशन का नाम जानते हो क्या है? जस्टिस ली। ली का मतलब एल डबल ई, दो बार ई, ली कमीशन। और यही जो ली कमीशन है, इसी के रिकमेंडेशन पर 1926 में नई दिल्ली के धौलपुर हाउस में upsc की नींव डाली गई, संघ लोक सेवा आयोग की नींव डाली गई, Union public service commission की नींव डाली गई। और याद रखना कि रोजर वार्कर सर इसके पहले चेयरपर्सन बनते हैं या पहले अध्यक्ष बनते हैं, ये भी आप क्लियर कर गए। लेकिन याद रखिएगा, सैंतालीस तक किसी भारतीय को upsc का हेड नहीं बनाया गया, अध्यक्ष नहीं बनाया गया, चेयरमैन नहीं बनाया गया। पहला भारतीय नागरिक जो upsc का अध्यक्ष बना था वो जानते हो कौन था? तो वो थे एच एन कृपलानी। जे बी कृपलानी मत याद करना, एच एन कृपलानी, ठीक है, इनको बनाया गया था। फिलहाल उस समय भारत का संविधान भी लिखा जा रहा था, तो हमारे विद्वान संविधान के लेखकों ने upsc को एक संवैधानिक संस्था में बदल दिया और इसके लिए उन्होंने संविधान में व्यवस्था दिया आर्टिकल 315 से लेकर के 323 तक। इसमें उन्होंने संघ लोक सेवा आयोग की बातें किया और राज्य लोक सेवा आयोग की भी बात किया है, ठीक है। खैर, ये बातें चल रही थी और देश का संविधान 1950 में लागू हो गया। लेकिन तब बच्चों एक समस्या उत्पन्न होकर आती है। समस्या ये आती है कि देश की आज़ादी को हमने बड़ी कुर्बानी देकर पाई है, तो क्या इस आज़ादी को बचाए रखना इतना आसान काम है? ठीक है, जहां हर डाल पर मीरजाफर बैठे हों, तो इस देश की आज़ादी को कैसे बचाया जा सकता है? तब लौह पुरुष अर्थात सरदार वल्लभ भाई पटेल आते हैं और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कहा कि नहीं, ठीक है, सेंट्रल सर्विसेज के अतिरिक्त दो और भी पद होने चाहिए और वो होना चाहिए अखिल भारतीय सेवाएं, ऑल इंडिया सर्विसेज। और इस प्रकार से दो सेवाएं आईएएस और आईपीएस ये ऑल इंडिया सर्विसेज के रूप में आ जाती हैं। और इसीलिए सरदार पटेल को, ठीक है, father of modern Indian bureaucracy कहा जाता है। आपने इसे समझ लिया। लेकिन कोई 15-17 साल गुजरते हैं और देश में एक समस्या आई कि भाई देखो, जो फॉरेस्ट है ना, जंगल है, वन है, इनका जो विस्तार है वो एक राज्य से दूसरे राज्य, तीसरे राज्य में होते हुए बहुत दूर तक निकल रहे हैं। तो ऐसी स्थितियों में जंगलों का शासन करना एक टिपिकल काम है। तब अपर हाउस अर्थात राज्यसभा, जिसे आप काउंसिल ऑफ स्टेट भी कह सकते हैं, ने संविधान द्वारा दिया गया एक अनुच्छेद है 312। 312 का प्रयोग करते हुए उन्होंने आईएफएस नाम का एक नया पद सृजित कर दिया। ठीक है, तो अब अगर आपसे पूछा जाए कि अखिल भारतीय सेवाओं में या ऑल इंडिया सर्विसेज में कितनी कैटेगरी हैं, तो आप कहेंगे कि सर तीन कैटेगरी हैं, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस। क्लियर हो गया? ठीक है, अब एक चीज़ आप याद रखिएगा, इनकी नियुक्ति जो संघ लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं, सदस्य होते हैं, उनकी नियुक्ति तो भारत के राष्ट्रपति जरूर करते हैं, ठीक है, 316 के तहत। लेकिन आप याद रखिएगा इनको हटाने की विधि थोड़ी टफ है, ठीक है, क्योंकि यह जो पद है यह प्रसाद पर्यंत का पद नहीं बनाया जा सकता था, ठीक है, till pleasure of the president या किसी व्यक्ति की खुशी तक इस पद को नहीं बनाया जा सकता था। तो हमारे संविधान निर्माताओं ने, ठीक है, ये कहा कि नियुक्ति तो राष्ट्रपति जरूर कर सकता है, लेकिन राष्ट्रपति इसमें हटा नहीं सकता, ठीक है। और इनको हटाने के लिए एक प्रोसेस आता है। क्यों प्रोसेस बनाया गया? ताकि ये टिल प्लीजर भी ना हो पाए और दूसरी चीज़ ये है कि वह एक न्यायिक प्रक्रिया का विषय हो जाए। तब इन्होंने कहा कि भारत का राष्ट्रपति तभी इनको हटा सकता है जबकि भारत का राष्ट्रपति एक काम कर दे। क्या? सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं उनका रिकमेंडेशन प्राप्त करने के बाद ही भारत का राष्ट्रपति इनको हटा सकता है। यहाँ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा और थोड़ा सा समझदारी के साथ आप सोचिएगा कि राज्य लोक सेवा आयोगों के अध्यक्षों और सदस्यों की नियुक्ति तो भारत का, सॉरी, उस राज्य का गवर्नर करता है, लेकिन क्या हटा भी सकता है? नहीं सर, हटाने की कार्रवाई केवल भारत का राष्ट्रपति करेगा और तब करेगा जब उसे सुप्रीम कोर्ट के, ठीक है, न्यायाधीशों का रिकमेंडेशन प्राप्त हुआ हो। क्लियर? और एक बात याद रखना, कभी-कभी एक समस्या आ जाती है, ठीक है, समस्या ये आती है कि क्या संघ लोक सेवा आयोग बड़ा है कि राज्य लोक सेवा आयोग बड़ा है? भैया दोनों बड़े हैं, दोनों ऑटोनॉमस हैं, और कोई भी आदमी, कोई भी आदमी बड़ा तो जरूर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप राज्य लोक सेवा आयोग में हस्तक्षेप करेंगे, ठीक है, तो उसमें उसकी कोई भूमिका नहीं होती। एक बात और याद रखिएगा, कोई लेना देना नहीं है केंद्र संघ लोक सेवा आयोग का, किससे? प्रांतीय लोक सेवा आयोग से। एक तो आपने ये चीज़ सीखी, एक बात आपको और सीखना जरूरी है। क्या सीखना जरूरी है कि देखिए कभी-कभी ऐसा होता है, हो सकता है ऐसा एज्यूम्ड किया गया है, कल्पना की गई कि जब कभी दो या दो से ज़्यादा राज्य, ठीक है, यह मांग कर लें कि संघ लोक सेवा आयोग ही हमारे यहाँ की भी नियुक्तियां करेगा, ठीक है, तो क्या संघ लोक सेवा आयोग ऐसा करने लगेगा? नहीं, ऐसा नहीं कर सकता। ठीक है, तो आप कहेंगे कि सर ये पार्लियामेंट्री सब्जेक्ट हो जाता है सर, और पार्लियामेंट इस पर विचार करने के बाद भारत के राष्ट्रपति को अधिकृत करता है और तब भारत का राष्ट्रपति, ठीक है, ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन कर सकता है। ठीक है, तो लेकिन उनके अध्यक्ष की नियुक्ति, सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं। क्लियर? और अब अगर आपने मेरी इतनी सी बात सुनी होगी, इतनी सी बात सुन लिया होगा, तो मैं आपको दावे के साथ कहता हूं कि आप इस देश की किसी भी परीक्षा के लिए आप सीना चौड़ा करके जा सकते हैं, आप इम्तहान दे सकते हैं। ठीक है, आपसे क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, जैसे अभी यहाँ पे आप देखेंगे आपसे कोई क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। ठीक है, तो आइए जरा देखते हैं, ठीक है, क्वेश्चन क्या है। ठीक है, आइए, पहला क्वेश्चन आप पलक झपकते ही कर चुके होंगे कि कह रहा है कि कौन है जो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करता है। तो वहीं पर आप जोड़ लेना अध्यक्ष या सदस्य की नियुक्ति करता है, तो कौन करेगा? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही करेंगे भाई। ठीक है, कौन करेगा? तो आप कहोगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। खत्म हो गया ना मैटर। फर्स्ट जो आपका लेक्चर है उसको बहुत ध्यान से सुनना चाहिए। फिर कह रहा है कि which are the following is a correct. भाई जो नीचे दिया गया इसमें कोई सही है? कौन सही है? तो कह रहा है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन क्या है? तो यार अभी तो मैंने बताया था, ठीक है, कि यह कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संविधान में इसका उल्लेख है 315। ठीक है, तो ये भी कंप्लीट हो गया, संवैधानिक संस्था है। ठीक है, फिर कह रहा है कि निम्नलिखित में क्या सत्य है। ठीक है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के संदर्भ में निम्नलिखित में क्या सत्य है ये पूछ रहा है। तो कह रहा है कि it inspect the state public service commission. क्या यह पब्लिक सर्विस कमीशन की जांच कर सकता है? नहीं सर, कुछ नहीं कर सकते आप। कौन होते हैं आप जांच करने वाले? ठीक है, फिर कह रहा है it has nothing to do with the state public service commission. ठीक है, इसका स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन से कोई लेना देना नहीं है। It has nothing to do, कुछ नहीं कर सकते आप, कोई लेना देना नहीं है। इसका मतलब आपका ये वाला यही आपका सही है। लेकिन फिलहाल हमको पढ़ना तो चारों विकल्प है। ठीक है, हो सकता है किसी विकल्प में ऐसा दिया हो कि वो सेकंड वाले से मोर अप्रोप्रिएट हो जाए, तब क्या करिएगा, इसलिए चारों विकल्प पढ़ लेते हैं। ये आपके हैबिट में होना चाहिए।
फिर कह रहा है all its member, all its member मतलब इट्स का मतलब UPSC, कह रहा है कि इसके समस्त मेंबर जो है वो राज्य लोक सेवा आयोग से लिए जाते हैं, ठीक है, नहीं सभी नहीं लिए जाते, ठीक है, हाँ कुछ लोग जा सकते हैं, ठीक है ना, इसका मतलब ये तो गलत हो गया। फिर कह रहा है कि it's and annual guidelines to the state public service commission. भैया आप कौन होते हो हमें पथ प्रदर्शन करने वाले, हमको गाइड करने वाले, ठीक है ना, चाहे वो एनुअल हो चाहे वो डेली का हो, आपका कोई राइट्स नहीं। आगे चलिए, फिर करा the member of the public service commission can be removed by which article of the constitution. कह रहा है कि भारत के संविधान में वह कौन सा अनुच्छेद है जो, ठीक है, इनके अध्यक्ष और सदस्यों को हटाने का विवरण देता है, तरीका सिखाता है। तो आप कहेंगे 317 है सर, ठीक है। अब कैसे हटाया जाता है अभी मैंने आपको बताया था, लेकिन फिर भी हमने क्वेश्चन बनाया है, आइए देख लेते हैं। करा who can remove the member of Union Public Service Commission before the completion of their term of office. अपनी अवधि को पूरा करने से पहले निम्नलिखित में से कौन है जो इनको हटा सकता है, ठीक है। तो करा है प्राइम मिनिस्टर, कोई मतलब नहीं है। President of the president on the recommendation of Supreme Court, S, ये तो मैंने बताया था, ठीक है, अभी लेक्चर में मैंने कहा था, ठीक है। ये पार्लियामेंट का कोई मतलब नहीं, कैबिनेट का कोई मतलब नहीं, ठीक। फिर अगली बातें हम कर लेते हैं। तो कह रहा है कि in which of the following cases the state public service commission is not consulted. देखिए जो नीचे बातें लिखी गई हैं, कह रहा है कि उस, उसमें से राज्य लोक सेवा आयोग का संबंध नहीं है। किससे संबंध नहीं है? संबंधित नहीं है, ठीक है, क्लियर। तो कह रहा on the method of recruitment for civil services. भैया सिविल सर्विसेज की नियुक्ति तो वही करता है ना, स्टेट के पीपीएस कौन नियुक्त करता है, तो वो है। इसका मतलब साहब ये तो है, ये तो इससे तो जुड़ा ही है, ये तो आपका आंसर होगा नहीं। फिर करा on the principle to be followed in appointment of civil services, बिल्कुल है, ठीक है, समस्त सिद्धांतों का पालन करता है। फिर करा on the principle to be followed for the promotion civil services and transfer from one service to another. कह रहा है कि देखो जो प्रमोशन होते हैं उससे भी स्टेट लोक सेवा आयोग का मतलब होता है, ठीक है। और कह रहा है कि ट्रांसफर, ट्रांसफर का मतलब यहाँ क्या है, कह रहा है कि वन सर्विस टू अनदर, जब वो एक सेवा से दूसरी सेवा में जाना चाहे तो, ठीक है, उससे भी मतलब है राज्य लो, लोक सेवा आयोग का। फिर कह रहा ऑन ट्रांसफर टू सिविल, नहीं ये नहीं होता, ट्रांसफर तो करना ये शासन की नीति में है, ठीक है, शासन जब चाहे जहाँ चाहे आपको भेजे या ना भेजे, ठीक है। तो इसका मतलब आपका आंसर ये हुआ।
ट्रांसफर और पोस्टिंग से लोक सेवा आयोगों का कोई लेना देना नहीं होता। अगली बात चलो आप, कह रहा है कि Union public service commission submit its annual report to, संघ लोक सेवा आयोग अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे सौंपता है? भारत के राष्ट्रपति को सौंपता है और भारत का राष्ट्रपति इसे संसद के दोनों सदनों के पटल पर रखवाता है, और पटल मतलब टेबल पर रखवा देता है। फिर कह रहा है which article of Indian constitution provide for the establishment of new all India services. देखो कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिकल है जो, ठीक है, अखिल भारतीय सेवाओं को, नई अखिल भारतीय सेवाओं को उत्पन्न कर, करने का अधिकार देता है। ठीक है, तो आप 312 देख लो, ये अभी हमने आपको बताया था। ठीक है, ये राइट्स केवल राज्यसभा को है और 312 के तहत वह न्यू ऑल इंडिया सर्विसेज को क्रिएट कर सकता है। इसमें राज, इसमें आप याद रखिएगा कि लोक सेवा आयोग को ये राइट्स नहीं है। लोक सेवा आयोग, सॉरी, लोकसभा, मैं गलत बोल गया, ये राइट्स जो है राज्यसभा को है, लोकसभा को नहीं है। Which are the following statement is correct about the State Public Service Commission? State Public Service Commission के संदर्भ में निम्नलिखित में क्या सत्य है? तो कह रहा है कि the number of members has been fixed by constitution, जो इसके सदस्य होते हैं उनकी संख्या को संविधान ने फिक्स किया है। नहीं, संविधान नहीं फिक्स करता, क्योंकि संविधान, भारत के संविधान की यही बा-, खास बात है कि वह मौसम के सत-, साथ बदलने की क्षमता रखता है। आपकी मानसिक क्षमता कैसी है, ठीक है, इसलिए भारत का संविधान हर युग के लिए रिलेवेंस है। ठीक है, उसको बदलने की जरूरत नहीं है। ठीक है, वह आप जैसे चाहें आप अमेंडमेंट ला सकते हैं। ठीक है, तो भारत के संविधान में ऐसा कुछ नहीं है। फिर कह रहा है कि the governor has right to remove the member of the state public service commission. कह रहा है कि जो गवर्नर है, किसी राज्य का गवर्नर है, वह क्या किसी राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटा सकता है? नेवर, नहीं हटा सकता। फिर कह रहा है कि the governor determines the number of the members in the state of public service commission. क्या किसी राज्य का गवर्नर, ठीक है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या को निर्धारित करता है? एस करता है। इसका मतलब यही सही है, ये वाला आपका आंसर हो गया। मतलब राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या का निर्धारण गवर्नर करता है। ठीक है, फिर कह रहा है member of state public service commission can remain the office up to the age of 65 years. देखो ये कुछ तो सही आ, नहीं, आप ऐसे कर लो, छह वर्ष और ये पैंसठ के स्थान पर बासठ कर लो, ठीक है, इनमें से जो भी पहले हो उसकी सेवाएं समाप्त हो जाएंगी। मतलब राज्य लोक सेवा आयोगों का के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो छह वर्ष या बासठ वर्ष है। लेकिन अगर upsc की बात कर देगा संघ लोक सेवा आयोग की, तब ये कर देना कि छह वर्ष और पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो, ठीक। फिर कह रहा है the expenses of public service commission of Uttar Pradesh are charged upon. तो देखो चाहे आप उत्तर प्रदेश पूछे आपसे या कोई स्टेट पूछे आपसे, बात एक ही है। तो कह रहा है कि जो राज्य लोक सेवा आयोग होते हैं वो खर्चे, उसके खर्चे किस पर भारित होते हैं, ठीक है, तो राज्य के संचित निधि पर भारित होते हैं, ठीक है। ऐसा क्यों किया गया? ताकि उसकी स्वायत्तता को प्रभावित न होने दिया जाए, ठीक है। इनके अध्यक्षों को, इनके सदस्यों को जो वेतन दिए जाते हैं ना, वह संचित निधि से ही दिए जाते हैं, ठीक है। संचित निधि से वेतन जो दिया जाता है उसका कारण मतलब ये हो जाता है कि 360 के अतिरिक्त इनके में, इनके वेतन में, इनकी सुविधाओं में कोई कटौती नहीं की जा सकती। ऐसा क्यों किया गया? निष्पक्षता को बनाए रखने के लिए, मतलब राज्यों की संचित निधियों पर है ये। फिर करा the function of state public service commission can be assigned to union public service commission with the approval of which one of the followings, ठीक है। क्या कोई कह रहा है कि which, sorry the function of state public service commission, किसी राज्य लोक सेवा आयोग अपने फंक्शन को क्या upsc को सौंप सकता है? यदि हाँ तो किसके अप्रूवल पर, ठीक है। तो आप कहेंगे कि सर प्रेसिडेंट के अप्रूवल पर, ठीक है, कोई भी राज्य लोक सेवा आयोग का कार्य सौंपा जा सकता है किसे? Union public service commission को। ओके, एक क्वेश्चन कह रहा है कि चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव्स, मतलब इसमें से जो नीचे दिया गया है उसमें से आपको सत्य को तलाशना है। क्या है? The chairman of joint public service commission, ठीक है, for two or more state is appointed by, ठीक है, मतलब कह रहा है कि ज्वाइंट कमीशन की बात कर रहा है। The chairman of joint public service commission, अभी मैंने आपसे कहा था दो या दो से अधिक राज्य जब, ठीक है, मिल करके एक ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन बनाना चाहें तो बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन कह रहा है कि उसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? कौन करेगा? भारत का राष्ट्रपति करेगा, ठीक है। तो इसमें आप देख लीजिए कहाँ लिखा है the governor of legislative लार्जेस्ट स्टेट नहीं हो सकता, ये लिखा है। हाँ, एक चीज आप जरूर कर लेना यहाँ पर कि जेपी मतलब जो ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन है, ठीक है, इसका गठन कब होता है? आप कहेंगे जिन राज्यों ने संयुक्त लोक सेवा आयोग बनाने की बात किया है, ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन बनाने की बात किया है, उनके गवर्नरों की सहमति पर ऐसा होता है, उनकी सहमति जरूरी है जाना, ठीक है। और ये कहाँ जाती है? पार्लियामेंट को जाती है, और पार्लियामेंट ही, ठीक है, भारत के राष्ट्रपति को राइट देता है कि आप ऐसा कर सकते हैं, मतलब उसका अध्यक्ष और सदस्य नियुक्त कर सकते हैं। फिर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी है जो ऑल इंडिया सर्विसेज नहीं है? अभी मैंने आपको अच्छी तरह से बताया था, तीन ही सेवाएं आती हैं, एक तो ये दिया है, एक ये दिया है और एक, हाँ एक ये दिया है, ये नहीं आती, ठीक है, तीन ही आती हैं। अब चौथा क्या है? कहता है कि हाउ मेनी कट, तीन है भाई, अखिल भारतीय सेवाएं कितनी है? तीन है, ये देखिए ना लिखा है, ठीक है, I S, I P S, I F S. अब अगली बात करो, द ऑफिस, ये देखो यहां से आ गया, the office of comptroller and auditor general of India was created, ठीक है। तो इसको शुरू करने से पहले आओ हम कुछ जानते हैं, ठीक है। देखो पहली चीज याद रखना कि इस पद का सृजन कब हुआ है। ये जो कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल यहाँ लिखा है, ये जो पद है ना, ये बच्चों कब बना है? तो आप कहोगे कि 1919 का जो भारत सरकार अधिनियम या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था ना, उसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के अंदर इसका प्रोविजन किया गया था। क्लियर? और जब भारत का संविधान बन रहा था, ठीक है, तो इसके लिए एक आर्टिकल लाया गया है 148, ठीक है ना। तो इसी 148 में कहा गया है कि भारत में comptroller and auditor general of India का एक पद होगा, ठीक। तो एक चीज याद रखना, ये पद भी आ गया, लेकिन याद रखना यह कॉन्स्टिट्यूशनल पद है, संवैधानिक पद है। और दूसरी चीज ये भी याद रखना कि यह प्रसाद पर्यंत का पद नहीं है। इसको हटाने के लिए जुडिशियल एक्टिविटीज का सहारा लेना पड़ेगा राष्ट्रपति को। नियुक्ति तो राष्ट्रपति जरूर कर देता है, लेकिन हटा नहीं सकते आप। हटाने के लिए वही विधियां हैं जिसके द्वारा, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जाता है। इसका मतलब दोनों सदनों के सहमति जरूरी है इसमें, बिना उसके नहीं आप हटा सकते हैं। क्लियर?
तो ये भी आपने जान लिया। एक चीज याद रखना कि 1919 से लेकर और 1971 तक यह controller and auditor general of India था, क्लियर ना। लेकिन 1971 में ये क्या हो गया, कंट्रोलर ना बन करके कंप्ट्रोलर बन गया, मतलब वह केवल परीक्षण करेगा, ठीक है, कितना व्यय हुआ है, ठीक है, क्लियर, इसका परीक्षण करेगा बस, क्लियर ना। वैसे क्वेश्चन इसके अंदर दिया है, ठीक है। अब ये कार्य क्या करता है भाई, तो देखो भारत में जो तीन फंड है, पब्लिक अकाउंट फंड है, लोक लेखा निधि है, संचित निधि है, ठीक है, और आकस्मिक निधि है, ठीक है, विभागों के अपने खर्चे हैं, अपने व्यय हैं, ठीक है, और फिर तमाम सरकारी प्रतिष्ठान चलते हैं, पब्लिक अंडरटेकिंग्स चलती हैं, ठीक है। ये लोग को क्या करेगा, उन लोगों का ये कंट्रोलर का काम करेगा, मतलब उनकी जो ऑडिट है उसका परीक्षण करेगा, ठीक है ना। बस बहुत इजी फ्रेम किया मैंने पूरे मैटर को, ठीक है। अब आप क्वेश्चन को सॉल्व करते जाएँगे, आपका आंसर मिलता चला जाएगा, ठीक है। पहली चीज आप याद रखना कि इनको हटाने की विधि ठीक वही है जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की है, अर्थात रिजोल्यूशन के द्वारा ही इनको हटाया जा सकता है। सदन में, ठीक है, दोनों सदन में पास कराने के बाद ही भारत का राष्ट्रपति हस्ताक्षर करेगा, तभी इनकी सेवाएँ खत्म होंगी, ठीक है। ये भी याद रखना कि ये भी अपने कार्यकाल को पैंसठ वर्ष के बाद जिनका कार्यकाल है, ठीक है, उसको समाप्त करने के बाद देश की किसी भी सेवा में इनकी नियुक्ति नहीं हो सकती। तो कह रहा है कि the office of comptroller and auditor general of India was a, जाहिर सी बात है यार, इसमें पढ़ना क्या है। The office of the comptroller and auditor general of India was created by parliament के एक्ट के द्वारा नहीं है, ये संविधान के द्वारा है, ये है बी संवैधानिक संस्था है, संविधान के द्वारा बना है। और अब कह रहा है कि which of the following is not true, कह रहा है which of the following is not true about the comptroller and auditor general of India, ठीक है। नीचे जो बातें लिखी गई हैं उनमें से कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के संदर्भ में क्या सत्य नहीं है, गलत पूछ रहा है, ठीक है, इसमें एक ही आंसर है जो गलत है, ठीक है।
He is appointed by the president, बिल्कुल होता है, ठीक है। His salary is equal to the chief justice of India, बिल्कुल होता है यार, ठीक है। और after retirement he becomes disqualified from other, अभी मैंने आपसे कहा था, कह रहा है कि he can be removed by the president, ठीक है। आप देखो कह रहा है कि क्या सही नहीं है, ठीक है। तो he is appointed by the president, his salary is equal to the chief justice of India after retirement, ये वाला है, प्रेसिडेंट के द्वारा हटाया नहीं जा सकता भाई, इसको उसी विधियों से हटाया जा सकता है जैसे कि चीफ जस्टिस, अ, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को। अगला, Comptroller and Auditor General have been appointed by President. हाँ, he can be removed from his post, मतलब कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल को का जो पद बनाया जाता है, नियुक्ति की जाती है, वो प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। लेकिन कह रहा है he can be removed from his post, लेकिन वह अपने पद से हटाया जा सकता है। कैसे? On the recommendation of both the house of parliament. देखा, आ गया ना, ठीक है, दोनों ही सदन के रिकमेंडेशन पर ये आ गया। ये गलत है, ये गलत है। फिर कह रहा है कि in which year was accounting, accounting separated from auditing. अभी हमने आपसे बताया कि 1919 से लेकर के 1971 तक, ठीक है, यह अकाउंटिंग का भी काम करता था और ऑडिटिंग का काम भी करता था। लेकिन 1971 में, ठीक है, इसकी सेवा शर्तों का पुनर्निर्धारण किया गया और, ठीक है, और उन सेवा शर्तों को लागू कब किया गया था? 1976 में लागू किया गया था, ठीक है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। फिर करा अमेंडमेंट, अच्छा वही चीजें हैं, देखिए हुबहू आ गया। Amendment act of 1971, duties, power and service status of CAG, ठीक है, सेपरेट अकाउंटिंग फ्रॉम ऑडिटिंग, मतलब अभी मैंने आपको बता दिया था ना कि 1971 में एक नियम आया था कि ऑडिट और अकाउंटिंग को अलग कर दिया जाए। कंट्रोलर एंड अकाउंटेंट जनरल का जो पद है उसकी सेवा शर्तों का, ठीक है, और उसके टेन्योर, मतलब सब कुछ का पुनर्व्याख्या की गई, ठीक है। तो ये कहा था, ये देखिए आ भी गया। अगला, who is called guardian of public fund, जो जनता का पैसा है ना, जनता का पैसा, उसका रखवाला कौन है? तो आप कहेंगे सर सीएजी है।
सीएजी। क्लियर? अब एक पॉइंट और याद रखिएगा, कह रहा है the reporters of the Comptroller and Auditor General of India relating to the accounts of unions are submitted first of all. मतलब सुनो, कह रहा है कि जो सीएजी होता है वो अपनी रिपोर्ट किसे सौंपता है, पहली बार किसे सौंपता है? तो आप कहोगे कि सर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को सौंपता है। ठीक, आगे चलो। कह रहा है Comptroller and Auditor General of India act as, जो कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है वो कैसा कार्य करता है? तो आप कहेंगे ये है a guardian of public fund, public fund का संरक्षक के रूप में काम करता है। ठीक, एक और पोर्शन है, Comptroller and Auditor General of India is a friend and guide of. कह रहा है कि कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है किसका दोस्त है और किसका पथ प्रदर्शन करता है? तो आप कहेंगे कि सर लोकसभा की एक समिति है, हमने लोकसभा की बात किया, लोकसभा की समिति है, ठीक है, और उसका नाम है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। ठीक है, पब्लिक अकाउंट कमेटी का वह फ्रेंड भी है और इसका पथ प्रदर्शन भी करता है। क्लियर? फिर करा the ultimate responsibility of action on the comments of the Comptroller and Auditor General vestage vest with, मतलब कह रहा है कि कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की जनरल की कार्य प्रणाली पर टीका टिप्पणी ठीक की हो, गलत की हो, अच्छा की हो, बुरा की हो, इस प्रकार की टीका टिप्पणी करने का अधिकार केवल इस देश में एक व्यक्ति को है, एक संस्था को है, और वह है पार्लियामेंट। ठीक है, और इसी के साथ हमने अपने लक्ष्य को पा लिया है। ठीक है, आज का अपना ये वर्क मैंने कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, फिर कल हम आपसे मिलेंगे। ठीक है, मैं सोचता हूँ इलेक्शन कमीशन के साथ। ठीक है, thank you, good day, wishing you all the luck.